आजकल दोस्तों नवरात्रि में रूटीन थोड़ी चेंज हो गई है। सुबह के समय गार्डनिंग होती है, उसके बाद दोपहर में घर के काम फटाफट निपटाए जाते हैं ताकि शाम को जो है dandiya ki Masti करी जाए। हाँ, डांडिया आता नहीं है, लेकिन हाँ डांडिया पकड़ करके सब जो है मस्ती मारते रहते हैं। गार्डनिंग जो है हो रही है, थोड़ा बहुत होती है, एक घंटा ही आजकल हो रही है। गार्डनिंग और घर के काम तो डेली के हैं, लेकिन ये नवरात्रि की मस्ती तो कुछ ही दिन के लिए है। मेरे फ्रेंड ने किसी ने कहा था कि रिंग बनाने के लिए, तो चलिए आज एक छोटा सा वीडियो बना करके फटाफट उसको भी शेयर कर देते हैं। दोस्तों ये जो की रिंग है इस तरीके से मोतियों से बनी रहती है। आपके घर में खाली मोतियाँ जो फालतू रखी हैं उनसे आप बना सकते हो। तो सबसे पहले ये नायलॉन का थ्रेड लिया हुआ है जिसमें कि बढ़िया से गांठ बांध ले और ये सबसे पहले पांच मोतियाँ डाल करके डबल गांठ बांध दिए ताकि ये खुले ना। इस तरीके से दोस्तों हम लोग को जो है एक नहीं बल्कि ट्वेल्व बारह फूल बना लेने हैं पांच पांच मोतियों के सेट से, ये इस तरीके से। इसके बाद जो है एक डिफरेंट कलर की मोती हमने लिया है समझाने के लिए। फिर से जो है थ्रेड में गांठ लगा दें और उसमें जो है एक वाइट मोती, एक फूल और एक वाइट मोती, इस तरीके से तीन तीन की लड़ी लगानी है। ये देखिए तीन वाइट मोती हैं और तीन जो है पिंक वाला फूल है। अब इसका एक राउंड शेप देना है। तो पहले जो वाइट मोती है उसी के अंदर से सुई ले गए तो देखिए ये इस तरीके से लूप सा बन गया ये। अब वाइट मोती के बगल में जो पिंक वाली मोती है ना, उसी में से फिर से सुई पास कर रहे हैं। और अगर आप इसकी मजबूती चाहते हो तो डबल बार इसको घुमा दीजिएगा। तो डबल बार मैं कर रही हूँ लेकिन शो नहीं कर रहे हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा। तो बस यही पैटर्न फॉलो करते जाना है। एक सफ़ेद मोती, एक फूल और मिलाना है ऐसे। ये जो बीच वाला फूल है इसी की जितनी पांच मोतियां हैं सबके आगे हमें पंखुड़ी बनानी है। और ये पंखुड़ी दोस्तों एक वाइट मोती, एक पिंक फूल का और एक वाइट मोती से। ये देखिए कुछ इस तरीके से सभी तरफ गोल गोल घुमाते हुए बनाते चलना है। घर में जो भी फालतू मोतियां रखी हैं, अगर दो कलर की हैं या सिंगल कलर की भी है तो आप बना सकते हो बहुत आसानी से। ये इस तरीके से देखिए ये पूरा। अब ये इसमें जो पिंक वाली बगल में मोती है इसी में पूरा रिपीट करेंगे एक पैटर्न। तो इसमें से आप कोई भी एक फूल को सेंटर बना सकते हो। अब लास्ट पंखुड़ी बना रहे हैं, ये देखिए इसमें जो है अब फूल नहीं लगेगा, वाइट मोती और बगल वाली पिंक मोती को लेंगे और फिर एक एक्स्ट्रा वाइट मोती डाल करके कवर कर देंगे। ये देखिए ऐसे।
ये अब बीच में एक वाइट मोती डाली है ना, अब इस बगल के साइड की पिंक लेकर के इसको सर्कल बना देंगे। तो इसमें कम थोड़ा लग रहा है, इसलिए जो है ये एक थोड़ा सा झुक सा गया है, कटोरी नुमा शेप इसका आ गया है। अब इसको जो है आप चाहो तो डबल करके कर लीजिए धागा और थोड़ा मजबूत हो जाएगा। इस तरीके से ये दो फूल बनाने हैं, एक के ऊपर एक रख करके बॉल बन जाएंगे। तो इनको सिलना है मिला करके। अब फिर से थ्रेड लिया है, उसमें गांठ लगाई है और किसी भी एक फूल के अंदर से सुई पास करी, फिर वाइट मोती लेकर के उसमें डाल रहे हैं। अब दूसरे फूल के, पिंक वाले फूल के सामने से जो मोती है उसमें से निकालना है। फिर से एक वाइट लिया और फिर दूसरे फूल की जो पिंक वाली मोती है उससे पास करेंगे। तो हमेशा जो है एक पिंक वाले फूल से पास करना है और फिर वाइट मोती लेनी है। तो इस तरीके से ये धीरे धीरे पूरा जुड़ जाएगा और एक बॉल शेप में आ जाएगा। धागे को खींचते रहिएगा ताकि ये थोड़ा सा टाइट बना रहे। अब जो है ये धागा बचा है, इसी में से जो है लूप टाइप का बना देते हैं और वो दोस्तों लूप सिंपली जो है ये देखिए बॉल बन गई है। दो पिंक मोती और एक वाइट मोती लेकर के बनाते जाएंगे। जितना भी बड़ा आपको रखना है उतना बड़ा आप रख सकते हो। और फिर इसी में से एक मोती से फंसा करके बना दिया लूप हमने, ये देखिए। तो ये देखिए फटाफट बहुत सुंदर सा बन गया है। अलग-अलग कलर्स में बनाइए। अब चाहो तो इसमें ये जो रिंग आती है चाबी के गुच्छे में वो भी फंसा सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो भाई कैसा लगा है? बढ़िया लगाना, फटाफट बना लीजिए। फिर मिलते हैं, बाय बाय।